किसका है ये तुमको इंतजार, मैं हूं ना। So finally the wait is over, now your 3 days planner is with me. ये आपका पूरा का पूरा 3 दिन का प्लानर है जो आपने एकदम नेक्स्ट लेवल तरीके से कवर करके चलना है। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं सर, विदाउट मच डू। यहां मैं आपको जो प्लानर शेयर कर रहा हूं, this is also available on our Telegram channel clear CA with Shubham Keswani. Also मैं आपको एक बात बता दूं, पूरा का पूरा प्लानर हम एंड टू एंड डिस्कस करेंगे, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। मेक श्योर आप अपनी अटेंडेंस जरूर लगा दें, वीडियो को एक प्यार भरा लाइक देके। तो स्टार्ट करते हैं सर। सबसे पहले मैं बात करूं डे 1 की, तो डे 1 की शुरुआत करेंगे उस टॉपिक के साथ जो आपको सबसे ज्यादा पसंद है और आपका फेवरेट है, that is professional ethics. Professional ethics आपका 4 घंटे में आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने इसको एकदम सिंक में लेके चलना है जैसे आपका पूरा चैप्टर है। पहले आप प्रोविजंस वाला पार्ट करेंगे जिसमें हम fundamental principles of code of ethics की बात करते हैं, फिर हम मोटे मोटे सेक्शंस कवर करते हैं जिसमें आपका सेक्शन 2 सब सेक्शन 2 क्लॉज 4 जो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज एक सीए इन प्रैक्टिस दे सकता है, उसको आपने एक अच्छी रीडिंग देके चलनी है। बाकी सेक्शंस को भी आप अच्छे से रीड कर लीजिएगा ताकि उसमें से कोई एमसीक्यू आए तो आप अच्छे से डील कर पाए। साथ ही साथ वो जो एक सेक्शन 27 है कि अगर मेरी एक से ज्यादा ब्रांच है as a CA in practice, तो क्या मुझे उस ब्रांच पे भी मेंबर ऑफ द इंस्टीट्यूट बिठाना पड़ेगा, उसकी 3 एक्सेप्शन, हिली एरियाज की एक्सेप्शन, इनको आप एकदम शानदार तरीके से कवर करेंगे। इसमें आपके लगभग 40 से 45 मिनट लगेंगे, उससे ज्यादा बिल्कुल नहीं। उसके साथ फिर आप बढ़ेंगे फर्स्ट शेड्यूल की तरफ, ठीक है। फर्स्ट शेड्यूल में मोटा माटी आप 1.5 घंटा लगा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फर्स्ट शेड्यूल ही सबसे बड़ा शेड्यूल है, ये भी बता देता हूं। फर्स्ट शेड्यूल का पार्ट 1 ही सबसे ज्यादा बड़ा है, तो कई बार बच्चे ना डीमोटिवेट हो जाते हैं एंड तक आते आते। वो कहते हैं सर पार्ट 1 में इतनी देर लग गई तो प्रोफेशनल एथिक्स पूरा कैसे कवर होगा। पर मैं आपको बता दूं, एक बार आपने वो पार्ट 1 कवर कर लिया, उसके बाद तो बहुत छोटू सा प्यारा सा प्रोफेशनल एथिक्स बचता है, उसके बाद कुछ बचता ही नहीं है। तो फिर आपका पार्ट 1 जैसे ही कवर हो जाएगा, फर्स्ट शेड्यूल मोटा मोटी वहीं खत्म हो जाता है। Then start your second schedule. Second schedule को करने में आधे घंटे से ज्यादा बिल्कुल नहीं लगने वाला, दो दो लाइन के मोटा माटी क्लॉज है, and then comes your council general guideline जो कि आधे घंटे में वैसे ही हो जाएगी। तो मोटा माटी आपका जो प्रोफेशनल एथिक्स है 4 घंटे से ज्यादा नहीं लगने चाहिए। क्या आपको क्वेश्चंस भी करने हैं? हाँ, आपको क्वेश्चंस करने हैं, बट मुझे नहीं लगता आपने 8 से 10 से ज्यादा शॉर्ट लिस्टेड क्वेश्चंस रखे होंगे। ऐसे क्वेश्चंस जिन्होंने आप, जिनको आपने पहले प्रैक्टिस किया और जहां आपको दिक्कत आई सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस को करना, बाकी I feel the notes are more than enough. कई बार बच्चे बोलते हैं सर प्रोफेशनल एथिक्स का पूरा पूरा रट्टा लगाने की नीड है क्या? नहीं, आपका मेन फोकस होना चाहिए, आपको क्लॉज एंड टू एंड आना चाहिए और उसके साथ जो मक्खन वाली लाइन होती है, सर मक्खन वाली लाइन मतलब जैसे क्लॉज 1 पार्ट 1 फर्स्ट शेड्यूल की बात करूं, वो बोलता है कि अगर मैं एक सीए इन प्रैक्टिस हूं तो मेरे बिहाफ पे सिर्फ वही व्यक्ति प्रैक्टिस कर सकता है जो कि खुद सीए इन प्रैक्टिस है and is in partnership with और एम्प्लॉयड बाय मी। तो आपने इसके नीचे एक लाइन लिखी होती है, this clause has been introduced to safeguard the interest of public from the unqualified accountants working in the wheel of, और ये क्या कह सकते हो, under the wheel of qualified accountants. तो वो जो एक शानदार वाली लाइन होती है ना क्लॉज के साथ साथ, उसको आप एकदम बढ़िया तरीके से रिवाइज करके चलते रहिएगा। That should be your focus areas. बाकी पॉइंट्स को आप बस रीड करके आगे बढ़ते जाओ for a quick faster and smart revision. Professional ethics की बात यहां पे हो जाती है, 4 घंटे में आपके 14 नंबर तो इकट्ठे हो भी गए।
फिर आते हैं sir peer review, quality review. Peer review quality review के लिए मैं आपको एक बहुत बढ़िया गुड न्यूज दे रहा हूं। Latest updated revision of peer review and quality review will be available to you in the next 1 or 2 days. तो वो इसी चैनल Shubham keswani पे मिल जाएगी। So make sure you are subscribing the channel and pressing the bell icon ताकि आप अपडेटेड रहें। ये रिवीजन हम 30-40 मिनट्स में पूरा का पूरा पीयर रिव्यू रिवाइज कर लेंगे। Then comes your SQC 1 और SA 220। जो SQC 1 है और SA 220 है, इसमें आपका फोकस रहना चाहिए उन्हीं टॉपिक्स पे जिनको हमने क्लास में याद किया था थ्रू मेमोरी टेक्निक्स। इन्हीं पे आप फोकस करके चलेंगे। इसमें रिव्यू वाले पॉइंट्स आते हैं, कंप्लेंट्स एंड एलिगेशंस वाले पॉइंट्स आते हैं, विड्रॉल फ्रॉम एंगेजमेंट वाले पॉइंट्स आते हैं, एंड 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 बस मोटा मोटी यही चीजें आती है। इंडिपेंडेंस के रिक्वायरमेंट्स के पॉइंट आते हैं, तो इन पे प्लीज एक बार अच्छे से फोकस करके चलना। इंस्टीट्यूट का one of the favourite areas है, इसको प्लीज इग्नोर मत करना। SA 220 में हमने बस एक चीज पे फोकस किया था सर, क्या कोई भी audit एक्सेप्ट करने से पहले हम उसकी सेकी देखेंगे, तो वो जो सेकी वाले पॉइंट्स वो 4 पॉइंट्स आपने एक तरह से याद रखने हैं, बाकी SQC 1 और SA 220 में ज्यादा अंतर नहीं है। याद है आपको एक बात सर, क्या बात, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है और आप पता नहीं लगा पा रहे कि SA 220 आएगा या SQC 1, तो आप दोनों लिख के आएंगे to be on the safer side. तो मोटा माटी साढ़े चार और 45 मिनट, इसमें आपके लगभग 20 से 25 नंबर तो यहीं इकट्ठे हो गए। इसके बाद आता है sir company audit. Again company audit में आपका एक ही फोकस होगा। आप देखो सबसे पहले, अ, चैप्टर और स्टार्टिंग में ही चैप्टर के सारे के सारे सेक्शंस रिवाइज कर लो। जैसे 139 में आएगा, 140 में जाएगा, 141 में एलिजिबल होगा तभी 142 के रेमुनरेशन कमाएगा। इस तरह से आप सारे सेक्शन एक साथ रिवाइज करते जाना। मैं एक बात बोल दूं आपको, इस टाइम पे आपने चीजें रट्टा नहीं लगानी, आपको चीजें ऑलरेडी याद है, आपने 1 से 2 रिविजन्स कर रखी है, आपने क्लास अच्छे से देख रखी है, अब आपका पूरा का पूरा फोकस होना चाहिए ऑन रिकॉलिंग द थिंग्स। अब आप अपने ब्रेन को बोलो तुझे सब आता है, ठीक है। 5 में से 3 चीजें याद आएंगी, 4 चीजें याद आएंगी, जो 1-2 चीजें याद नहीं आती उनको वापस देखो, रिकॉल करो और आगे बढ़ते जाओ। रुकना नहीं है, थमना नहीं है, थकना नहीं है, बस हमको वो कहता है ना, एक वीडियो आती है ना, दुन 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 दुन, तो दुन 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 करके आगे बढ़ते जाना है, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। देन कम्स कारो 2020। कंपनी audit के मुझे जितना विश्वास है आप सेक्शंस अच्छे से रिवाइज कर लेंगे, जितनी लिमिट्स है, पेनल्टीज है, सबकी हमने कुछ ना कुछ टेक्निक बना के याद कर ही रखा है, तो प्लीज उसको करिएगा। जैसे ADT 3 मैं हो गया फ्री, 3 फॉर 30 डेज, 30 डेज में ऑडिटर रेजिग्नेशन फाइल करेगा with the ROC with the company. तो ये जो बेसिक बेसिक बातें बस आपने रिवाइज करते जानी है, बस अपने दिल को बोलना है ऑल इज वेल, मैं सब कर लूंगा, मैं सब कर लूंगी, जो भी आप हैं, ठीक है। देन कम्स कारो 2020। कारो 2020 में अगेन सारे क्लॉजेज आपको ऑलरेडी रटे हुए हैं, ऑलरेडी आपने अच्छे से याद कर रखे हैं। All you need to do is quickly revise. आप समरी जो दे रखी है उसको आखिरी में देख के फटाफट रिवाइज करके चल सकते हैं। इसके लिए भी मैंने आपको 1 घंटा दिया, करने को तो आप 30-40 मिनट्स में भी कर सकते हैं, but still I am giving you 1 hour ताकि आपको एग्जाम टाइम में दिक्कत ना आए। देन कम सेबी एलओडीआर, इसके लिए मैंने आपको 1.5 घंटा दिया है। अगेन सेबी एलओडीआर में मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, ये टॉपिक आपका लॉ में भी है, यहाँ पे भी है, दोनों जगह है, तो इसको अच्छे से करके चलिएगा। अगेन नोट्स में से करना, फटाफट फटाफट होता चला जाएगा। Then comes audit of CFS, S S 600, ये दोनों आप साथ साथ करके चल सकते हो। audit ऑफ सीएफएस में कुछ नहीं है, 4 से 5 पॉइंट्स हैं जिसमें हम 4 4 5 5 पॉइंट याद करते हैं यूजिंग द सेम टेक्निक्स, आपने उनको याद रखना है, ठीक है। साथ ही साथ इसका जो रिपोर्टिंग वाला पार्ट है that has been long overdue by ICAI, तो उसको प्लीज एक बार अच्छे से कर लेना कि, अ, और जो पेरेंट ऑडिटर है, सब्सिडरी का ऑडिटर है, सेम है, दोनों अलग है। सब्सिडरी का गैप और, अ, कि क्या बोलते हैं, पेरेंट का गैप अलग है, ठीक है। फिर कई बार होता है कि सब्सिडरी की जो रिपोर्ट है वो मॉडिफाइड है, तो ये सारी चीजें जो होती है अलग अलग, ये आपने बेसिकली सारे चारों केसेस कवर करके चलने, one of the most important things from exam point of view. साथ ही साथ एस एस 600 के दो क्वेश्चंस हैं आपके क्वेश्चन बैंक में, एटलीस्ट उनको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। Then comes S S 700 की सीरीज, यहाँ आपका डे 1 लगभग एंड होने आ गया है, आप तो लगभग थक चुके होंगे, and this is the lightest series of all. S S 700 में कुछ नहीं है, आपने बस audit रिपोर्ट के एलिमेंट्स को एक बार रिवाइज करना है। उसमें दो एलिमेंट्स है जिसमें हम 3-4 पॉइंट्स याद रखते हैं, दैट इज सबसे पहले तो audit ओपिनियन, उसके साथ 5 बातें, और दूसरा वाला जो पॉइंट हम याद रखते हैं बेसिस फॉर ओपिनियन, उसमें 5 बातें, वही 5-5 बातें करके आपने उसको ढंग से रिवाइज करना है। लिंकिंग आपको मैंने समझा रखी है क्लास में, वैसे आप कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बात समझ, यस सर। साथ ही साथ इसका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग, दोनों को साथ में अगर लाना है तो कब ला सकते हैं? मैंने कहा जब दोनों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, तो वो वाला पॉइंट भी एक बार अच्छे से रिवाइज करके चलिएगा। That's all that you need to do. 700 थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसका क्वेश्चन आईसीएआई ने आरटीपी में भी देख रखा है। 701 की audit matter, again I feel पूरा का पूरा 1 पेजर या 1.5 पेजर ऐसे अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। उसका एक क्वेश्चन है इंफॉर्मेशन सिस्टम वाला कि अगर कंपनी का इंफॉर्मेशन सिस्टम चेंज हो जाए, ईआरपी चेंज हो जाए, तो ये तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आइटम नहीं है। यस सर, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आइटम नहीं है, तो क्या वो भी की audit मैटर हो सकता है? द आंसर इज यस। तो वो वाला एक अच्छा क्वेश्चन है आपका आरटीपी एमटी वाला, प्लीज उसको रेफर करके चलिएगा। देखो मैं जब आपको ये प्लानर बता रहा हूं ना, मेरा फोकस है कि आप इस प्लानर को इंप्लीमेंट कर पाए। मैं आपको एक अप्रोच दे रहा हूं कि उस अप्रोच के साथ अगर आप जाएंगे तो definitely it is possible. That's why मैं थोड़ा सा ना डिटेल में जा रहा हूं कि कहां कहां किन किन चीजों पे आपको स्पेशली फोकस करके चलना है। तो नोट्स तो रिवाइज करेंगे, क्वेश्चंस भी बता रहा हूं कि कोई कोई ऐसी ऐसी चीज है जो नोट्स में थोड़ी सी हटके हैं, तो उन पे प्लीज अच्छे से फोकस करके चलिएगा। जैसे कैम कहां आएगा, गोइंग कंसर्न पैरा के बाद, बट ईओएम और कैम के बीच में ऑडिटर की जजमेंट होती है। तो ये दो एक दो क्वेश्चन है, आई होप आपने क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस किया तो आपको ये बातें पता रहेंगी, ठीक है। साथ ही साथ ऐसे 705 में कुछ नहीं है, आपका जल्दी फटाफट हो ही जाएगा। 706 भी इजी है, दोनों एक एक दो दो पेज के एसेज हैं। देन कम्स एसए 710, उसका एक ही क्वेश्चन है, पिछली बार की गलती थी तो क्या इस बार सुधारी या नहीं, तो ऑडिटर कैसे रिपोर्टिंग करेगा वो आपने फोकस करना है, प्लस 710 के प्रोसीजर। देन 720 में अगेन एक ही क्वेश्चन है जो आईसीएआई का वन ऑफ द फेवरेट्स है, वो कहता है अदर इन्फॉर्मेशन रीड करनी है या छोड़नी है, तो सब ऑब्वियसली बात है रीड करनी है, दोनों में मटीरियल इनकंसिस्टेंसी मिलती है तो क्या करेगा ऑडिटर, वो भी आप अच्छे से करके चलेंगे। इसमें मैंने आपको एक टॉपिक इंपॉर्टेंट मार्क कराया था सर, क्या कि एक ऑडिटर के क्या audit प्रोसीजर होते हैं 720 में। तो सबसे पहले तो आप बोलते हो ऑडिटर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, मैनेजमेंट से वो पूछेगा कि उसने अदर इंफॉर्मेशन कैसे बनाई, ठीक है। ऑडिटर का कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ऑडिटर का काम है बस रीड करना। अगर हाँ दोनों में मटीरियल इनकंसिस्टेंसी मिलती है तो फिर ऑडिटर मैनेजमेंट से करेगा रिक्वेस्ट कि उसको ठीक किया जाए। बट अगर मैनेजमेंट अदर इंफॉर्मेशन को ठीक नहीं करती तो फिर वो अपनी audit रिपोर्ट में मेंशन करता है कि अदर इंफॉर्मेशन में मटेरियल मिसस्टेटमेंट है। आई होप आपको ये सारी बातें याद है, नहीं है तो प्लीज इस टॉपिक को करके जाना। आई फील 720 का one of the important topics है। तो यहाँ आपका डे वन खत्म हो जाएगा, लगभग हमने नौ मिनट में ही खत्म कर दिया डे वन। बट हाँ, मैं आपको एक माइंड में ना मैपिंग दे रहा हूं कि इस तरह से आपने करके चलना है। राइट सर, अब आता है सर डे टू। मैं आपको एक चलो एक मोटिवेशन भी देता हूं। डे वन के अंदर ही लगभग आपने 40 से 50 नंबर इकट्ठे कर लिए। सिर्फ डे वन, डे वन की बात कर रहा हूं, यहीं पे आपने लगभग 40 से 50 नंबर इकट्ठे कर लिए हैं। अब आता है सर डे टू। डे टू में आप स्टार्ट करेंगे पीएसयू audit के साथ। सिंपल सी बात है, कमिटीज, रोल ऑफ सीएनएजी, फिर उसका वो जो आ जाता है performance audit, and then performance audit के बाद अगेन हमारा सीएनएजी का रोल आ जाता है इन द कंपनी audit. यही चार पांच टॉपिक्स हैं, इनको करने के लिए आपके पास टू आवर्स हैं, एकदम पूरी शिद्दत से करके चलिएगा। देन कम्स एनबीएफसी audit, इसमें तो अमेंडमेंट भी है, तो इस बार की जो अमेंडमेंट है प्लीज उसको अच्छे से कवर करना। NBFC audit becomes important for exam point of view, plus इसका जो एक्सेप्शन रिपोर्टिंग पार्ट है that is also one of the favourite parts of ICAI. Then तो audit रिपोर्ट में आपको पता ही है वो सारी बातें, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो देखते हैं, प्रूडेंशियल नॉर्म्स देखते हैं, you already know division two versus division three. That's all about NBFC audit. ये सारे टॉपिक्स कवर करने के लिए भी आपके पास एक घंटा है। देन आज कम्स बैंक audit, तीन घंटे में आपको इसके लिए दे रहा हूं। बैंक audit को पूरी शिद्दत से कवर कर लीजिएगा, यूट्यूब पे रिवीजन वीडियो भी है तो आप उसके थ्रू भी एक लेवल पे इसको करके चल सकते हैं। देन योर इंश्योरेंस audit, डेढ़ घंटे का इंश्योरेंस audit रहेगा, अगेन आप इंश्योरेंस audit कवर करेंगे। देन इंटरनल audit रिपोर्ट आएगा, उसके साथ ऐसे 610। फिर आता है मैनेजमेंट audit, ऑपरेशनल audit. मैं आपको बोल रहा हूं ये जो सारे टॉपिक्स हैं इन पे ज्यादा दिमाग मत लगाने बैठना, ठीक है। इन टॉपिक्स में all you need to do is just revise, just revise the memory techniques which have been taught in class. फटाफट फटाफट देखते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, प्रभु के गुण गाते जाओ, आगे बढ़ते जाओ। कई जगह हो सकता है आपको टॉपिक देखो और आपको लगे यार मेमोरी टेक्निक याद नहीं आ रही, तो चुपचाप देखो सामने, रिवाइज करो और रिकॉल करो और आगे बढ़ो। इस तरह से आपने चलते जाना है। मैं बोल रहा हूं इट इज पॉसिबल। प्लस यहाँ पे आपके साथ आप अकेले नहीं हो, यहाँ पे आप अकेले नहीं हो, आपका टीचर आपके साथ बैठा है, ठीक है। कहीं पे भी कोई डाउट आता है, Telegram पे आपके पास डाउट सपोर्ट ऑलवेज अवेलेबल है, तो कुछ भी रहो, कहीं पे भी दिक्कत आए always feel free to connect with me. Sir ये टॉपिक में मेरे को दिक्कत आ रही है, कैसे करना है, मैं बता दूंगा कैसे करना है, तो आपको टेंशन लेने की कोई नीड नहीं है। फिर आता है सर हमारे पास डे नंबर थ्री, ये आपका छोटे मोटे एसेज वाला डे है, 200 की सीरीज, छोटी बच्चों वाली सीरीज है, आप ऑलरेडी इंटर में अच्छे से कर चुके हो फाइनल लेवल पे। जो इसके शानदार वाले क्वेश्चंस थे आरटीपी वाले, वो मैंने ऑलरेडी दो तीन दिन पहले आरटीपी की नवंबर 22 और मई 22 की वीडियो डाली है, प्लीज उसको देख लेना। मैंने एकदम बेस्ट क्लास क्वेश्चंस उसमें आपको करवाए हैं। साथ ही साथ इन एसेस को भी आपने नोट्स में से रिवाइज करना है, जो मेमोरी टेक्निक्स क्लास में बताई बस उनको रिवाइज करके चलना, और कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है। देन कम्स ऐसे 315, 330, 320 और चैप्टर 3, अगेन 320 पिछली बार पूछा था तो आप समझ जाओ, समझ जाओ, समझ जाओ, ठीक है, वो आप अपने हिसाब से देख के चल सकते हो। चैप्टर 3 और चैप्टर 2 में जनरली एक क्वेश्चन आता है, पिछली बार चैप्टर 2 से आया था तो अगेन समझ जाओ। फिर आता है sir automated environment, one of the favourite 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 chapters of ICAI। सा प्यारा सा चैप्टर है, 40 मिनट की यूट्यूब पे रिवीजन भी है, तो मुझे नहीं लगता खुद भी रिवाइज करने में आपको ती-, 30 मिनट 45 मिनट से ज्यादा लगेंगे। एक घंटा दिया, चुपचाप कर लेना, ठीक है, कोई चूचा नहीं करेगा। Last point is tax audit. Again all the clauses have been already learned.
In the class, class के साथ साथ याद कर रखे हैं। फिर भी मैंने आपको डेढ़ घंटा दिया है, डेढ़ घंटे में all your focus should be on remembering the turnover calculation की टर्नओवर कैसे कैलकुलेट की जाती है, ठीक है, उसमें क्या ऐड होता है क्या लेस होता है। फिर आपने एक एक क्लॉज को बस देखते जाना है, रिमेंबर करते जाना है कि इस क्लॉज में क्या क्या आता था, फिर उसका रिपोर्टिंग वाला पार्ट रीड करना है, रिकॉल करना है, रिवाइज करना है, आगे बढ़ना है। ये पूरी एक्सरसाइज में डेढ़ घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा। अगर आपको लगता है कि इसमें टाइम लग रहा है, मैंने लास्ट में रखा है, पांच नंबर से ज्यादा का सवाल आता नहीं है, आपकी मर्जी है, इसके हिसाब से आप जो चाहो वैसे कर सकते हो अगर आपका बाकी के पार्ट्स अच्छे से हो चुके हैं। तो यहाँ आपका थ्री डेज का मैंने प्लानर बनाया है, चौदह घंटे, तेरह घंटे, लगभग पौने बारह घंटे, इस तरह से आपके तीन दिन रहेंगे। कोई ज्यादा स्ट्रेस लेने वाली बात नहीं है। अब तो मुझे लगता है इतने घंटे पढ़ने में कोई दिक्कत आनी भी नहीं चाहिए। बाकी का पूरा दिन आपके पास है, आप सोइए, खाइए, पिए, पीजिए, मौज कीजिए। और कैसे हम ये सारे टारगेट्स अचीव करेंगे इसके लिए मैंने आपको टिप्स भी दिए हैं। देखो सबसे पहले मजा आ जाएगा, मैं फ्रैंकली बोल रहा हूं, जब आप इन तीन दिनों में सारे टॉपिक्स एकदम रिवाइज कर लोगे ना, you will feel good, it will actually be a fun learning experience for you. तो एकदम मजे में खुशी खुशी पढ़ते जाना। सबसे ज्यादा बड़ी गलती जो बच्चे जनरली करते हैं वो audit में ना क्या करते हैं ना, बस रीड करते जाते हैं। आ हा हा रीड करा मजा आया, आ हा हा रीड करा मजा आया, लड्डू मजा आया, ऐसे थोड़ी मजा आता है। मजा आता है टॉपिक देखो, रिकॉल करो, अपने दिमाग के घोड़ों को थोड़ा दौड़ाओ। घर पे दौड़ाओगे तो एग्जाम में दौड़ेंगे। तभी मैं कहता हूँ यूट्यूब पे ज्यादा रिवीजन वीडियोस नहीं देखनी, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत आ रही है तो देखो, but all your focus right now should be on self revision. तो जितना रिवाइज करोगे, जितना रिकॉल खुद करोगे, उतना ज्यादा आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगी। कहीं पे भी कोई दिक्कत आती है फिर से उसको रिवाइज करो, फिर से उसको रीड करो, फिर से उसको रिकॉल करो और चुपचाप आगे बढ़ो। अटकना नहीं है, भटकना नहीं है। एंड कई बार बच्चे बोलते हैं sir last day revision question दे दो, ऐसा होता ही नहीं है कुछ, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता। हर बच्चे के लिए अलग लास्ट डे रिवीजन होते हैं। सर ऐसा क्यों? क्योंकि जो मुझे टफ लगता है हो सकता है आपको ना लगे, जो आपको टफ लगता है वो चुन्नू का ना लगे, और जो टफ चुन्नू को लगता है हो सकता है वो मुन्नू को ना लगे। तो चुन्नू मुन्नू आपका और मेरा सिर्फ एक ही काम था कि पिछली रिविजन्स में जब हमने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करे तो जो क्वेश्चंस हमसे नहीं हुए, even after covering the notes, जहां पे हमको दिक्कतें आई उनको अब हमको रिवाइज करके चलना है। तो वो आपके अलग, मेरे अलग और सबके अलग अलग हो सकते हैं। Last points which I feel you should focus on for better productivity are these points. ये पॉइंट्स आप सिर्फ audit में नहीं, मैं कहता हूं सारे सब्जेक्ट्स में इंप्लीमेंट करिए, सारे टारगेट्स पूरे हो जाएंगे। कल जो मैंने पढ़ना है उसका प्लान मैं आज रात को बना के सोऊंगा। मैं नींद की झपकी लेने से पहले कल जो मैंने सुबह पढ़ना है उसका प्लान बना के सोऊंगा, ताकि मुझे पता रहे चुपचाप Shubham keswani तुमने सात बजे उठ जाना है, छह बजे उठ जाना है और अपने प्लान पे लग जाना है। Second thing, sleep on time, then only you wake up on time. कई बच्चे कहते हैं नींद आ रही है, क्योंकि तुम बेवकूफ सोए ही नहीं, तुम बिल्कुल तुम सोगे नहीं तो नींद ही आएगी। जब सोना था तब तुमको नींद, तुम तब तुम पढ़ाई की टेंशन ले रहे थे, जब पढ़ना था अब तुमको नींद आ रही है। टू मच फन, ठीक है, आप नींद के पीछे नींद, पढ़ाई के पीछे पढ़ाई, नींद के पीछे चल क्या रहा है गेम। तो चुपचाप जिस समय पे जो चीज करनी है वो करते चलो, आगे बढ़ते चलो। Next point is divide your day into four study slots. I hope अब तक तो आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। ब्रेकफास्ट से पहले, ब्रेकफास्ट के बाद, लंच से पहले, लंच के बाद, और फिर आपके इवनिंग स्नैक्स के बाद जो भी आपका टाइम रहते हैं। बेसिकली आपका पूरा फोकस आज की डेट में पढ़ाई पे ही होना चाहिए। आपकी एक ही प्रायोरिटी है पढ़ाई, उसके बीच में खाना पीना नहाना धोना ये सब चल सकता है। Then comes keep a water bottle by your side, because गर्मी के दिन है, hydration is very very important. तो मैं नहीं चाहता कि पानी की कमी की वजह से आपको हॉस्पिटल में भर्ती कराना पड़े। सो बेटर है घर पे चुपचाप पानी पीते रहो। मैं भी अपनी वाटर बॉटल साथ रखता हूँ, my water bottle my bottle, ठीक है। तो आप भी अपनी बॉटल साथ में रखो, जब भी आपको पानी की कमी लगे पानी के दो घूंट लगाओ और आगे बढ़ते जाओ। Last point and one of the most important things is, कई बार सपोज मान लो एग्जांपल देता हूं, मैंने टारगेट लिया कि मुझे पीएसयू audit करना है दो घंटे में। अब ये मान लो पीएसयू audit है दस पेज का, ठीक है सर, मेरे पांच पेज हो गए, मजा आ गया, तुनक तुनक तुम तारा राम, मजा आ गया, ठीक है। पांच पेज के बाद मैं पांच मिनट का ब्रेक ले सकता हूं, ये लाजमी है, ठीक है। सपोज मेरे पांच पेज करने में मुझे चालीस से पचास मिनट लग गए, पचपन मिनट लग गए, मैंने पांच मिनट का ब्रेक ले लिया। अब पांच मिनट के ब्रेक में मैं क्या करूंगा, मैं थोड़ी ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकता हूं, कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है, सब चुपचाप जहां बैठे हो वहां पे आंखें बंद करो और just breathe in breathe out and relax. ये सारी चीजें करोगे तो इससे आपको री एनर्जाइजेशन हो जाएगी, आप पानी पियोगे तो वापस आपकी बॉडी का टेम्परेचर ठीक हो जाएगा और वापस आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हो। यही छोटे छोटे हैक्स आपने अपनाते रहने हैं। कई बार आप रिवीजन जब कर रहे हो तो बैठे बैठे भी करने की जरूरत नहीं है, audit है, खड़े होके चलते चलते भी रिवाइज कर सकते हो। हेडिंग देखी रिवाइज किया, हेडिंग देखी रिकॉल किया, यही आपने करते जाना है एंड ट्रस्ट मी हो जाएगा। So yeah just keep these things in mind. दो तीन मिनट की वॉक लेते लेते आप बालकनी और टेरेस में भी रिवाइज कर सकते हो। And last tip and the pro tip जिसपे आपने कहीं ना कहीं फोकस करके चलना है, इधर देखो इधर देखो इधर देखो बदमाश, हाँ, डू अटेम्प्ट एमटीपी टू। ये सर एमटीपी टू किसका? आईसीआईसी का, जिसका आप पेपर देने जाने हैं। Strategically on the third day. Sir strategically का क्या मतलब है? चुपचाप थर्टी फाइव मिनट्स का टाइमर लगा लेना, उस थर्टी फाइव मिनट्स में आपने सारे एमसीक्यूज फिनिश करने हैं, ठीक है, ये पहली चीज। उसके बाद जितने भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं उनके आपने आंसर्स को स्क्रिबल करना है, पूरे पूरे आंसर्स लिखने मत बैठना, स्क्रिबल करना। सर स्क्रिबल का क्या मतलब है? सपोज ऐसे का क्वेश्चन है तो ऐसे का नाम लिखा, नंबर लिखा, बस इतना किया। उसके बाद अगर उसके पांच पॉइंट है तो वन टू थ्री फोर फाइव करके फटाफट फटाफट थोड़े थोड़े पॉइंट स्क्रिबल कर लिए। इस तरह से आप पूरा पेपर अटेम्प्ट करेंगे, तीन घंटे देने की जरूरत नहीं है। ये आपकी पूरी एक्सरसाइज लगभग एक से डेढ़ घंटे में हो जाएगी। All you need to make sure is क्या आपको पॉइंट्स रिकॉल हो रहे हैं, क्या आपको पॉइंट्स रिकलेक्ट हो रहे हैं, एंड ट्रस्ट मी हो जाएंगे। अगर आपने ये तीन दिन पूरी शिद्दत से मेहनत करी, तीन दिन पूरी चीज रिवाइज करी, देखो ना यार एमसीक्यूज में तो इजीली आप चौबीस प्लस ले आओगे क्योंकि आपने सारी चीजें रीड कर रखी है, तो वो दिख ही जाएगा सामने आंसर। उसके बाद सोलह नंबर ही तो चाहिए पास होने के लिए, चालीस पे इंसान पास हो जाता है। तो कंफर्ट लो चालीस का, टारगेट करो सिक्सटी प्लस, एंड आपको इस पेपर में शानदार नंबर से पास होने से कोई नहीं रोक सकता। So I hope you enjoyed the video. Planner जैसे मैंने बताया Telegram channel clear CA with Shubham Keswani पे अवेलेबल है, तो आप वहां जाके देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो do give it a like and yes stay subscribe for more such videos.
और बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मजे से पढ़ते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। विश यू द बेस्ट। और हाँ, एक कमिटमेंट कर देना कि मैं थ्री डेज में audit में धूम मचा दूंगा, ठीक है? All the best.